मैं भारत को भारती अता की माननिता के आधार पर फिर से खड़ा करना चाहता हूँ, उस काम में लगा हूँ एक चलते चलते छोटी बात किसानों के लिए कहना चाहता हूँ अगर यहां कोई किसान भाई हैं, खेती करते हैं तो उनसे मेरा निवेदन है कि वो भी खर्चा घटाएं अपना, खेती का खर्चा घटाएं तो खर्चा कैसे घटेगा, यूरिया डियेपी डालना बंद कर दें बहुत खर्चा घटेगा और दवा छड़कते हैं जो खेत में पेस्टिसाइट, वो बंद कर दें तो आप बोलेंगे फिर क्या करें, यूरिया डियेपी बंद करके गाय का गोबर, भैस का गोबर खेत में डालें अब आप बोलेंगे गोबर और कैसे डालें खेत में, बहुत सरल तरीका है उसका एक एकड़ खेत अगर आपके पास है, तो दस किलो गोबर लेलो किसी भी जानवर का दस लीटर मूत्र लेलो किसी भी जानवर का, गाय, बैल, भैस का दोनों को मिला लो, उसमें एक किलो गुड डाल दो, गुड और एक किलो दाल का आटा और एक किलो मिट्टी खेत की मिट्टी मेण की हो तो बहुत अच्छा गोबर दस किलो मूत्र दस लीटर एक किलो गुड एक किलो दाल का आटा और खेत के मेण की एक किलो मिट्टी ये पांच चीज़ें मिला के ड्रम में रख दो, पंदर दिन रखा रहने दो, पंदर दिन में खाद तयार हो जाएगा, फिर इसमें पानी मिला दो, कम से कम 200 लीटर, तो ये घोल तयार हुआ, इसको खेत की मिट्टी पे छड़कना है, ये सबसे अच्छी खाद है दुनिया की, एक पैसा भी खर्च नहीं ह ये खाद का इस्तेमाल हजारों किसान कर रहे हैं पूरे देश में, और सब अच्छे हो गए, जो किसान पहले गेहूं लेते थे, यूरिया डियेपी से, एक एकड में 10 कुंटल, अब उनका गेहूं आता है, एक एकड में 20 कुंटल, जिनका गन्ना होता था पहले, एक एकड म में 2 कुंटल, ढाई कुंटल, अब होती है 7 कुंटल, उत्पादन बढ़ गया, और जो पैदा हो रहा है, वो इतना स्वादिष्ट है, कि बजार में खूब अच्छे भाव पे बिखता है, जो किसान इस तरह से गेहूं करते हैं, उनका गेहूं 20 रुपाई किलो, 25 इनक तरीके से खेती करो तो बहुत अच्छा है, फॉर्मूला फिर बता देता हूं, एक एकड़ खेत के लिए 10 किलो गोबर, 10 लिटर मूत्र, 1 किलो गोड, 1 किलो दाल का आटा, 1 किलो मिट्टी, तो सीधे छिड़क सकते हैं, फसल खड़ी हो, तो पानी के साथ मिला सकते हैं फसल में जब पानी देते न, उसमें मिला दो इसको, मैंने एकड़ का बताया, अब दो एकड़ है, तो डबल कर लेना, तीन एकड़ है, ट्रिपल कर लेना, यूरिया का खर्चा खतम करना, अब यूरिया डियेपी बंद करेंगे, खर्चा कम हुआ, फिर हम जो खाएंगे, वो शुद्ध हुआ, वो शुद्ध खाएंगे, बीमारी कम, दूसरों को खिलाएंगे, उनकी बीमारी कम, सारा देश, स्वस्त, सुखी और निरोगी हो जाए, और जब खेत में कीड़ा लग जाए, तो कीड़े मारने की भी दवा घर में बना लो, गाय का मूत्र ले लो, भ इसी ताफल के पत्ते की चट्नी मिला दो, आदा किलो तंबागो का पत्ता पीस के डाल दो, और जो भी आसपास में पेड़ पौदे हैं, जिनके पत्तों को जानवर नहीं खाते, उनको तोड़कर चट्नी बना के डाल दो, गो मूत्र में या भहस मूत्र में उबाल लो, सर्चा बचाओ खेती में